कॉंग्रेस ने अपने कार्करताओं के साथ जिसका नेत्रित जिला कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष जमाल एहमद कर रहे थे सभी ने अंबेटकर चौरहा इस्थित बाबा साहब की मूर्ती पर मालयारपन किया और उनकी नीतियों पर चलने की कस्में खाई कॉंग्रेस से बात करते हुए कॉंग्रेस के जिला ध्यक्ष जमाल एहमद ने कहा कि बाबा भीम्राओं अंबेटकर पर सबसे पहला अगर किसी का हक है तो है कांग्रेस का इस अंदर में आगे उन्होंने बताया करता है डादर बाबात रत मैं बाबा साहब डाकर भीम राव अंदिर्कत जी आज सभी लोग उलकी इस्तिती करते हैं आज उनका जन्दिन है 127 जन्ति है सबसे पहला हर बाबा साथ के नाम लेने का किसी का है तो कांग्रेस पाटी का जो कि कांग्रेस पाटी की किंड़ी सरकार में पंडी जवाला नहिरू जी की लेतुत में वो भारत सरकार के कानून मंत्री बने थी बाकि जो भी दल राजिती दल नाम लेते हैं उनके नाम को भुराने का काम करते हैं क्यों उनके नाम पर वो तो पोहासिल कर सकी लेकिन बाबा साहब को जिम्मेदारी हमने सर्मिधान बनाने के काम करने की जिम्मेदारी भी हमने सोपी थी कांग्रेस पार्टी हमने सोपी थी कानूर मंत्री बनाने का काम भी कांग्रेस पार्टी नहीं किया था और कांग्रेस पार्टी बाबा साहब के सपनों को ले करके उसको साकार करने के लिए लगातार सतक संगरसील रही है और जादी के बाद से लेकर अब तक चाहे कांग्रेस पार्टी के साकार रही हो या ना रही हो हमने इसकी चिंता नहीं की, हम बाबा साहब के दिखादी मार्ग पर चलने का ताम करते हैं आज देश की अंदर विबिन भागों में दल्तों पर लगातार अत्याचार हो रहे हैं परे लिखे जो नौजमान हैं, मेधारी चातर हैं, उनकी हत्या, दलित पदकारों की हत्या, दलित करकरताओं की हत्या और तरह तरह के अत्याचार जो दल्तों पर हो रहे हैं, उसकी पूरी की पूरी जवाबदारी वर्तभान मोधी सरकार की है हम उसकी निंदा करते हैं और यह संकर्प लेते हैं आज के दिन 117 जैन्टी पर बाबा साहब की कि अपने नेता अदानी राहुल गांधिंजी के नेचुत में हम बाबा साहब के सपनों को साकार करने के लिए दली तुर्ट पिलन को समात करने के लिए दली तुर्ट पिलन को समात करने के लिए हम हर परकार का संगर्ष करते रहेंगे और यह संकर्प लेते विए हमने बाबा साहब की मूर्ति पर माल्यार्प करने का कार आज हिला और महाद अगर कामेश करने के लोगों ने गोरकूर में किया